धन, संपदा, सौभाग्य, ज्ञान, अधिकार, सुख, सुविधा, मांगलिक कार्य के कारक ग्रह देवगुरु बृहस्पति वक्री हो रहे हैं मेष राशि में 4 सितंबर 2023 को 118 दिनों के लिए। जब भी कोई ग्रह वक्री होता है, 4 सितंबर से वक्री होता है तो उससे एक हफ्ता पहले से ही उसके रिजल्ट मिलने शुरू हो जाते हैं थोड़े थोड़े। इन 118 दिनों में आपकी राशि पर इस वक्री गुरु का क्या प्रभाव पड़ेगा, क्या अच्छा क्या बुरा होगा, ये मैं आपको बताऊंगा। गुरु का मतलब होता है बड़ा, गुरु का मतलब होता है विशाल, गुरु का मतलब होता है भारी। और गुरु जो है, देवगुरु बृहस्पति जो है, नौ ग्रहों में सबसे बड़े और विशाल ग्रह हैं, इसीलिए वो गुरु हैं। गुरु सबसे बड़े हैं, इसलिए कुंडली में उन्हें नवम स्थान दिया गया है और बारहवां मोक्ष का स्थान दिया गया है। नवम यानी भाग्य, बारहवां यानी मोक्ष। यह धर्म के कारक हैं, शुभ ग्रह हैं। कहते हैं गुरु जन्म कुंडली में या गोचर में बढ़िया हो तो कुंडली के में सवा लाख, कुंडली के सवा लाख दोष दूर कर सकते हैं। फिर से ध्यान से सुनिएगा, हमारे ऋषि मुनि कहते हैं, हमारी किताबें कहती हैं, हमारे ज्योतिष के ग्रंथ कहते हैं कि गुरु जन्म कुंडली में या गोचर में बढ़िया स्थिति में हो, मजबूत स्थिति में हो, तो आपकी कुंडली के या आपके गोचर के वक्त की कुंडली के सवा लाख दोष दूर अकेले गुरु कर सकते हैं। इतनी ताकत है गुरु में। गुरु ज्ञान, धर्म, वित्त यानी धन के भी कारक हैं। जो भी लोग लॉयर हैं, जो भी लोग डॉक्टर हैं, जो भी लोग पढ़ाई लिखाई के बिजनेस से जुड़े हैं, टेक्नोलॉजी से जुड़े हैं, एडवाइजर हैं, हीलर हैं, हीलर योगा के हों या फिजियोथेरेपी के हों, जो भी लोग हैं उनके लिए वक्त अच्छा होगा। गुरु पत्नी और संतान के भी कारक हैं, तो पत्नी और संतान तो अधिकतर सभी लोगों की होती है, तो सभी लोग इससे प्रभावित होंगे। अश्वनी और भरणी नक्षत्र में जो भी लोग हैं उन पर विशेष प्रभाव होगा इस वक्री गुरु का इस 118 दिनों में। वक्री ग्रह जो है वो बलवान हो जाता है, उसको ताकत मिल जाती है। वक्री ग्रह अगर मित्र राशि में है तो उसकी पावर और बढ़ जाती है। मंगल की राशि में गुरु और बली हो जाएंगे, क्योंकि मित्र की राशि मंगल और गुरु की दोस्ती है। मंगल आने वाले वक्त में कन्या और तुला और वृश्चिक राशि में गोचर करेंगे जब गुरु वक्री होंगे, तो आपको थोड़ी सी सेहत का ध्यान इन 118 दिनों में रखना होगा और मंगल पे नजर बना के रखनी होगी।
अपनी कुंडली में मंगल पर नजर बना के रखें, गोचर पर भी नजर बना के रखें, नहीं तो दिक्कत थोड़ी मंगल दे सकते हैं। गुरु दे ना दे, मंगल दे सकते हैं। इस वक्त में गुरु शनि दोनों वक्री हैं। शनि की तीसरी दृष्टि गुरु पर है। गुरु जो है, गुरु और जो गुरु के साथ में राहु भी है, तो राहु अंश बल से कम है तो उनका कोई बहुत बड़ा रोल नहीं है, लेकिन फिर भी हैं तो हैं। तो गुरु पर शनि की तीसरी दृष्टि, गुरु के साथ में अंश बल में कमजोर राहु भी है, तो गुरु पर राहु और शनि का भी थोड़ा थोड़ा सा प्रभाव पड़ेगा। गुरु जिन ग्रहों पर, भाई गुरु जि, जिस भी भाव में बैठे होंगे आपकी राशि में, वहां से जिस राशि को देखेंगे या जिस घर को देखेंगे या जिस भाव को देखेंगे या, या उस भाव में बैठे हुए ग्रह को देखेंगे, उसको भी अच्छे परिणाम देंगे, उसको भी ताकत दे देंगे। तो गुरु जो है ठोस और अच्छे परिणाम देने वाले हैं इन 118 दिनों में कुछ राशि वालों के लिए। वक्री गुरु को चेष्टा बल भी मिल जाएगा और गुरु जहां पर बैठे हैं, जिस भाव में आपकी गोचर कुंडली में बैठे होंगे, वहां से एक घर पीछे का भी फल देंगे। तो गुरु की पावर बढ़ जाएगी, दो दो भावों का फल देने लगेंगे और जहां जहां दृष्टियां होंगी वहां का भी फल देंगे और जिस जिस ग्रह पर, जिस जिस भाव पर, जिस जिस राशि पर दृष्टि पड़ेगी वो भी मजबूत हो जाएंगे। तो वक्री ग्रह जब होता है तो कई बार आपको अचानक से बहुत सुख दे देता है, कई बार सुख को पाने के लिए आपसे बार बार प्रैक्टिस करवाता है, आपको बार बार काम करना पड़ता है या बार बार आपको प्लानिंग करनी पड़ती है। वक्री गुरु सरप्राइज करेंगे आपको। आपकी कुंडली में भी, अगर आपकी जन्म कुंडली में भी गुरु वक्री हैं तो कुछ अलग, कुछ शानदार आपके साथ होने वाला है। जिन भी लोगों की जन्म कुंडली में गुरु वक्री अवस्था में है, बलवान अवस्था में है, उनके साथ कुछ बढ़िया, कुछ शानदार होने वाला है। इन 118 दिनों में गुरु उन्हें सरप्राइज दे देंगे। सावधानी पूर्वक चलेंगे तो ये सरप्राइज खुशियों भरा होगा। आपको धन मिल सकता है, बड़ी जिम्मेदारी भी मिल सकती है। वक्री गुरु का जो योगदान होता है ये होता है कि जो हमारा पिछला जन्म था, उस पिछले जन्म में हमने जो काम अधूरे रह गए उन कामों को पूरा करने की जिम्मेदारी हमें इस जन्म में मिलती है। आप ऐसा भी समझ सकते हैं। अब गुरु को अच्छा रखने के उपाय क्या हैं ये भी बता देता हूं। तो गुरु को अच्छा रखने के उपाय हैं, अपने से बड़े व्यक्ति की सेवा करें, पिता हो, गुरु हो, धर्म गुरु हो, उसकी सेवा करें, धर्म की सेवा करें। बृहस्पतिवार वाले दिन किसी स्कूल में जाएं, गरीब बच्चों की सेवा करें, उन्हें पेन, पेंसिल, किताबें, खासकर किताबें दान दें, बुक्स दान दें। ज्ञान के कारक हैं गुरु, तो इससे भी आपके गुरु अच्छे होंगे।
आप आ, क्या कहते हैं, पांच मुखी रुद्राक्ष पहन सकते हैं, क्योंकि पांच मुखी रुद्राक्ष भगवान शंकर को सर्वप्रिय है, आसानी से मिल जाता है। और क्या कहते हैं, नेपाली पांच मुखी रुद्राक्ष अगर आप चाहते हैं तो दिए गए नंबरों पर संपर्क करके आप प्राप्त कर सकते हैं। पांच मुखी रुद्राक्ष पहन सकते हैं और ये क्या कहते हैं, आप गले में धारण करें तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। और क्या कहते हैं, आप गुरुवार का व्रत रख सकते हैं, धर्म गुरु की सेवा कर सकते हैं, भगवान की सेवा कर सकते हैं, तो गुरु अच्छे हो जाएंगे। अब हम बात करते हैं कि आपको यानी आपकी राशि को क्या रिजल्ट देने वाले हैं वक्री गुरु। अब आपकी राशि की बारी, उपाय मैंने बता दिए, ध्यान से समझ लीजिएगा। ये जानकारी चंद्र राशि और लग्न राशि पर आधारित है। आप सभी को मैं एक मंत्र देना चाहूंगा। इस वीडियो को सुनने के बाद पहले या बाद में आप कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय जरूर लिखें। क्यों लिखें? क्योंकि पांच मुखी रुद्राक्ष शिव को अति प्रिय है, भगवान शंकर भी पांच मुखी रुद्राक्ष की माला पहनते हैं। तो अगर आप ओम नमः शिवाय लिखेंगे तो भगवान शिव प्रसन्न होंगे, भगवान शिव प्रसन्न होंगे तो फिर आपको शुभ ही शुभ परिणाम मिलेंगे। तो ओम नमः शिवाय लिखिए और अपनी किस्मत को मजबूती दीजिए। अब बात करते हैं आपकी राशि की। बात करते हैं राशि चक्र की पहली राशि मेष राशि की। गुरु जो है लग्न में ही वक्री हो रहे हैं। ये कुंडली है आपके सामने, लग्न में ही गुरु वक्री हो रहे हैं। गुरु जब लग्न में वक्री होंगे तो क्या होगा? मंगल की राशि में है, मेष राशि में है तो मित्र हैं। मंगल जब तुला राशि में जाएंगे, आगे गोचर करेंगे, तो गुरु की सातवीं दृष्टि उनके ऊपर होगी, यानी शनि की तीसरी दृष्टि भी गुरु पर होगी। तो आपकी राशि के स्वामी मंगल जो कर्म और भाग्य के स्वामी हैं, यानी कर्म का भाव यानी दसवां भाव, भाग्य का भाव यानी नवम भाव के स्वामी हैं देवगुरु बृहस्पति, तो आपके लिए शुभ समय है। तो मेष राशि वालों के लिए 118 दिन शुभ कहे जाएंगे। आपके जो काम है उनका दायरा बढ़ेगा, यानी अब आपका काम का विस्तार होगा। ऑफिस में काम करते हैं तो जिम्मेदारियां मिलेंगी और जगह का आपके ऊपर बोझ डल सकता है, काम बढ़ सकता है आपके ऊपर, आपको एक नहीं दस जगहों का इंचार्ज बनाया जा सकता है, आपको जूनियर मैनेजर से सीनियर मैनेजर नहीं एरिया मैनेजर बनाया जा सकता है, कंट्री हेड बनाया जा सकता है कि पूरे देश का कार्यभार संभालो वहां वहां जो जो ऑफिस है आपकी कंपनी के। आपके अधिकारों में वृद्धि होगी, आपका बिजनेस बढ़ेगा, एक दुकान से दो दुकान, दो से दस दुकानें होंगी। पब्लिक डोमेन यानी कि जो लोग समाज की सेवा करते हैं, जो लोग may may I help you counter पे काम करते हैं, डायरेक्ट जनता से मिलते हैं, जैसे बैंक में जाते हैं तो वहाँ पे सबसे पहले कोई लड़का या लड़की मिलती है, बताइए मैं आपकी क्या सेवा कर सकती हूँ, क्या कर सकती हूँ, क्या कर सकता हूँ। टेलीफोन में फ़ोन आता है, हम इस कंपनी से बोल रहे हैं, हम क्या कर सकते हैं। तो ऐसे जो लोग जो डायरेक्ट जनता से मिलते हैं उन लोगों के लिए समय बहुत अच्छा है। ऐसे लोग जो लोग राजनेता है, नेता लोग तो रोज ही जनता के बीच में रहते हैं, उनके लिए समय बहुत अच्छा है। ऐसे लोग जो लोग सोशल मीडिया पर हैं, पत्रकार हैं, यूट्यूबर्स हैं, फेसबुक इंस्टाग्राम पर हैं, लोग रोज अपनी अपनी वीडियो डालते हैं, फोटो डालते हैं, रोज लोगों से बात होती है, चीत होती है, ऐसे लोग बहुत बढ़िया पैसा कमाने वाले हैं। राजनेता है, इनके लिए बढ़िया। राजनेता इस समय में चुनाव की सरगर्मी आने वाली है, पार्टी बदल सकते हैं, संघर्ष रहेगा, इधर भागेंगे उधर भागेंगे, अपनी पार्टी बदलेंगे, इस पार्टी से उस पार्टी, फिर उस, अभी इस पार्टी में से तो इसकी बात करते थे, उस पार्टी में चले जाएंगे तो उसकी बात करने लगेंगे। तो राजनीति के कारक ग्रह शनि और राहु का संबंध गुरु से है, तो राजनीति में उथल पुथल के बाद आप एक जगह पे सेट हो जाएंगे। मंगल हिम्मत को आपकी बढ़ाने वाले हैं और क्या कहते हैं, जो लोग साइंस से जुड़े हैं, जो लोग एजुकेशन से जुड़े हैं, बैंक से जुड़े हैं, फाइनेंस से जुड़े हैं, उनके लिए समय अच्छा है। कुल मिलाकर ये गोचर मेष राशि वालों के लिए बढ़िया है। विदेश जाकर पढ़ाई करने का मौका, धार्मिक कार्यों से जुड़ने का मौका, आपकी मनोकामनाएं पूर्ण होने का मौका, बेवजह के खर्चों से बचने के लिए आपको थोड़ा सा संघर्ष करना पड़ेगा और बड़े बुजुर्गों की जिम्मेदारी भी आपको निभानी पड़ सकती है इस समय में। तो ध्यान रखिएगा अपनी सेहत का और जिम्मेदारियों के साथ आप बड़े होते चले जाएंगे, बहुत ही अच्छा है। तो गुरु की सेवा करें। उपाय के तौर पे फिर से बता देता हूँ, बृहस्पतिवार के दिन किसी स्कूल के बच्चों को किताबें दान दें और पांच मुखी रुद्राक्ष पहन सकते हैं। अश्वगंधा की जड़ को पीले कपड़े में बांध कर अपने जेब में रखें, पर्स में रखें, अपनी तिजोरी में रखें, तो भी आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। तो आपके लिए शानदार है। अब गुरु की देखिए जो दृष्टियां पड़ रही हैं, जो सप्तम भाव पे दृष्टि पड़ रही है, तो गुरु की दृष्टि से सप्तम भाव यानी पार्टनरशिप भी अच्छी हो जाएगी, विस्तार हो जाएगा, काम बढ़िया चल जाएगा। तो जीवन साथी की सेहत का भी ध्यान रखिएगा और जीवन साथी की बात को भी मानिएगा, तो आपका कल्याण हो जाएगा। अच्छा कहा जाएगा मेष राशि वालों के लिए गुरु का वक्री होना। तो खुश हो जाइए। और अगर आपकी जन्म कुंडली में सितारे बढ़िया हैं तो सब बढ़िया है, गड़बड़ है तो दिए गए नंबरों पर संपर्क करके अपनी जन्म कुंडली की जांच करवा सकते हैं या करवा सकती हैं। अब कमेंट बॉक्स में आपको एक ही चीज लिखनी है, वो है ओम नमः शिवाय, या आपके मन में जो हो वो लिखिए। खुश तो आप बहुत होंगे क्योंकि आपके लिए वक्त अच्छा है, तो खुशी, अपनी खुशी को दिखाइए और वो लिखिए जो आपका दिल कहता है। लिखिए जरूर, क्योंकि आप लिखेंगे तभी आपकी बात ईश्वर तक जाएगी। नमस्कार।